So hello everyone, I am Sachi. तो आज हम देखने वाले हैं LeetCode fifth question, longest palindromic substring. तो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है given a string S, return the longest palindromic substring in S. हमें एक स्ट्रिंग का सबस्ट्रिंग निकालना है जो कि पैलिंड्रोमिक हो। पैलिंड्रोमिक मतलब अगर हम कोई भी सबस्ट्रिंग को रिवर्स कर दे तो भी वो वैसा ही सेम होना चाहिए पहले वाले सबस्ट्रिंग की तरह। तो यहाँ पर जैसे कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं जिसमें S is equal to B A B A D है, तो यहाँ पर आउटपुट दिया गया है बी ए बी, क्योंकि ये जो बी ए बी है इसका लेंथ है थ्री, और फिर आप ये भी ले सकते हो ए बी ए जिसका भी लेंथ है थ्री। तो यहाँ पर दोनों ही पॉसिबिलिटीज है। तो अब हम एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं थोड़ा कि इसको कैसे सॉल्व करना है हमें Coding में, इसका अप्रोच क्या होने वाला है जो हमारा बेटर कॉम्प्लेक्सिटी के साथ सबमिट हो। तो यहाँ पर हमारे पास है B A B A D, same example as given. अगर हम ब्रूट फोर्स अप्लाई करते हैं तो हमें एक एक कैरेक्टर को चेक करना होगा। पहले तो हमें देखना पड़ेगा हर कैरेक्टर के लिए कितने सबस्ट्रिंग पॉसिबल है, फिर हमें देखना पड़ेगा वो सबस्ट्रिंग क्या पैलिंड्रोमिक है या नहीं, फिर हमें लेंथ लेना पड़ेगा उसका, जो भी मैक्सिमम लेंथ आएगा फिर हम उसे आउटपुट करा देंगे। मगर ये सारा हमारा हो जाएगा ब्रूट फोर्स से time complexity of O N cube. तो ये अप्रोच सही नहीं होगा। तो अब हम डायरेक्ट जंप करते हैं जो बेटर अप्रोच है इससे, और जो हमारा time complexity O N square में दे, that is expand from middle. तो हम सबसे पहले आएंगे अपने फर्स्ट कैरेक्टर पे जो कि जीरोथ इंडेक्स पे होगा, और उसको फिर हम एज अ मिडिल कंसिडर करेंगे और उसके लेफ्ट में चेक करेंगे और उसके राइट में चेक करेंगे क्या हमारा राइट और लेफ्ट इक्वल है या नहीं, जो कि फर्स्ट कैरेक्टर में अप्लाई नहीं होगा क्योंकि ये खुद ही एक एक्सट्रीम पोजीशन पे है, तो इसका लेफ्ट तो कुछ हो नहीं सकता। तो फिर हम ऐसे ही करके आगे बढ़ते रहेंगे। फिर अब हम आ जाएंगे सेकंड इंडेक्स पे, और सेकंड इंडेक्स के लिए भी सेम चीज देखेंगे, राइट एंड लेफ्ट, और फिर देखेंगे क्या हमारा फर्स्ट इंडेक्स कैरेक्टर का राइट और लेफ्ट इक्वल है, जो कि हाँ यहाँ पर है। तो फिर हम इसका लेंथ कहीं स्टोर करा देंगे जो कि अभी थ्री हो जाएगा। तो हम इसका लेंथ मैक्स लेंथ में स्टोर कर देंगे और फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते चलेंगे और एक एक इंडेक्स हम लेफ्ट के कंडीशन में पीछे करेंगे और राइट के कंडीशन में आगे करेंगे और चेक करेंगे क्या हमारा अभी भी राइट और लेफ्ट कैरेक्टर इक्वल आ रहा है। अगर इक्वल आ रहा होगा तो हम उसको फिर से मैक्स लेंथ में स्टोर कर देंगे, अदरवाइज हम आगे बढ़ जाएंगे इंडेक्स के। अभी बी के लिए चेक करेंगे, अभी क्या लेफ्ट उसका और राइट क्या इक्वल इक्वल आ रहा है कैरेक्टर को, जो कि हाँ ये ए ए भी इक्वल है। तो ये अभी हमारा लेंथ फिर से थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पर पहले भी मैक्स लेंथ थ्री था तो हमें यहाँ पर चेंज करने की जरूरत नहीं है। और हम इसका एक और लेफ्ट पीछे करके देखेंगे और राइट को हम एक और आगे कर देंगे प्लस प्लस, और फिर चेक करेंगे क्या बी डी के इक्वल है, जो कि नहीं है। तो फिर हम नेक्स्ट इंडेक्स की तरफ आगे बढ़ जाएंगे जो कि होगा हमारा ए। ऐसे ही फिर ए के लिए भी हम आगे पीछे देखेंगे राइट लेफ्ट, मगर यहाँ बी और डी इक्वल नहीं है तो हम यहाँ पर नेक्स्ट इंडेक्स की तरफ आगे बढ़ जाएंगे। और अब डी के लिए चेक करेंगे, इधर लेफ्ट में तो हमारे पास कैरेक्टर्स, मगर राइट में तो अब खत्म हो चुके हैं तो फिर हम डी के लिए भी रहने देंगे और फाइनली हम अपने लूप से बाहर आ जाएँगे। तो इस अप्रोच में हमारा एक्सपैंड फ्रॉम मिडल में हमारा time complexity O N square आएगा। तो अब हम अपने कोड में ये अप्रोच अप्लाई करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं इसका कोडिंग। तो सबसे पहले हम इनिशियलाइज करेंगे राइट लेफ्ट, दोनों को हम जीरो से इनिशियलाइज करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे लूपिंग में। अब हमारा लूप चलेगा ज़ीरो से एस लेंथ तक। अब हम लूप के अंदर दो लेंथ लेंगे जिसमें हम एक फंक्शन का वैल्यू असाइन करने वाले हैं। अभी हम देखते हैं उसको कैसे लिखेंगे। अभी हमने दो लेंथ ले लिया है जिसमें हम सेम फंक्शन को कॉल कर रहे हैं और यहाँ पर दो लेंथ क्यों लिया गया है वो मैं अभी बताती हूँ, बस थोड़ा सा वेट करो। और सबसे पहले हम एक्सपैंड फ्रॉम मिडल फंक्शन लिख लेते हैं, उसमें क्या करना है हमें, क्या रिटर्न करना है और कैसे करना है। फिर उसके बाद हम आगे वापस से फॉर लूप के अंदर कंटिन्यू करेंगे और फिर देखेंगे हमने लेंथ वन लेंथ टू लिया क्यों। अब हम इसके अंदर क्या करेंगे, एक वाइल लूप लगाएंगे जिसमें हम अपने लेफ्ट को कभी भी कम नहीं होने देंगे ज़ीरो से और हमारे राइट को हम कभी भी एस लेंथ से बड़ा नहीं होने देंगे। और फिर चेक करेंगे राइट और लेफ्ट का जो वैल्यू है और उस वैल्यू पे जो कैरेक्टर है वो हमारा इक्वल है या नहीं। अगर लेफ़्ट करेक्टर और राइट करेक्टर इक्वल हो जाएगा तो हम इस लूप के अंदर आएंगे और फिर हम अपने लेफ़्ट को एक बैक कर देंगे और राइट को एक फ्रंट कर देंगे। तो लेफ़्ट को हम करेंगे माइनस माइनस और राइट को हम करेंगे प्लस प्लस। बस इस लूप में यही करना है। और इससे क्या होगा, हमारा राइट और लेफ़्ट दोनों एक एक करके पीछे और आगे जाते जाएगा और जैसे ही हमारा ये कैरेक्टर इक्वल नहीं आएगा वैसे ही हम अपने लूप के बाहर आ जाएंगे और रिटर्न कर देंगे एक लेंथ। वो अब हमें बताना है कि वो लेंथ कैसे हम प्रिंट करें। तो मैं लिखती हूँ यहाँ पे right minus left minus one. अब हम देखेंगे हम यही क्यों किए right minus left minus one. तो अब हम एक एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। लेट कंसीडर हमारा ए बी सी एक स्ट्रिंग है और हमारा बी इंडेक्स वन है। अगर हम बी के लिए यहाँ पर चेक कर रहे हैं तो हमारा कैरेट लेफ्ट आई मीन्स ये वन के लिए चेक हो रहा है और कैरेट राइट मीन्स ये भी वन के लिए चेक हो रहा है। तो वन वन तो इक्वल ही होगा कैरेक्टर लेफ्ट और राइट, क्योंकि यहाँ पर दोनों के लिए हम बी इक्वल इक्वल बी ही कर रहे हैं। तो ये तो ट्रू हो जाएगा कंडीशन। तो हम इस वाइल के अंदर आएंगे और हमारा लेफ्ट हो जाएगा ज़ीरो और यहाँ पर राइट हो जाएगा हमारा टू। तो हमें लेंथ चाहिए अभी यहाँ पर और हमें पता है कि लेंथ हमारा तो वन ही होने वाला है क्योंकि बी ही एक कैरेक्टर है फिलहाल। नेक्स्ट राइट और नेक्स्ट लेफ्ट तो इक्वल रहा नहीं, हमारा लूप तो यहीं पे खत्म हो जाएगा क्योंकि जब हम वापस से चेक करेंगे ज़ीरो और टू के लिए, यहाँ पे कैरेट ज़ीरो और कैरेट टू के लिए चेक करेंगे तो ए और सी आने वाला है। तो ए और सी आते ही ये लूप ब्रेक हो जाएगा और रिटर्न में हमें लेंथ प्रिंट करना है। सीधे सीधे दिख रहा है कि बी एक ही लेंथ का है, तो लेट की लेंथ हमारा पहले से ही वन है, हमें पता है। राइट हमारा क्या है, अगर राइट माइनस लेफ्ट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, टू। अभी राइट तो फिलहाल टू हो गया है, two minus zero is equal to हमारा टू ही मिलेगा, ठीक है। मगर अभी हमें तो लेंथ चाहिए वन, तो हम ऐसा क्या करें जो कि हमें वन मिले, तो हम इसको वापस से माइनस वन कर देंगे तो हमें मिल जाएगा वन। तो हमारा यहाँ पर ऐसे लेंथ निकल आएगा। अभी हम लेंथ टू भी क्यों ले रहे हैं एक्सपेंड फ्रॉम मिडल करके आई और आई प्लस वन, क्योंकि अगर हमारा स्ट्रिंग ए बी ए होगा तो हम तो यहाँ पर मिडिल कैरेक्टर इजीली पिक कर सकते हैं आई इंडेक्स के थ्रू। मगर अगर हमारा string A B B A होगा तो हमारे पास तो कोई यहाँ पर मिडिल कैरेक्टर नहीं है, एक मिडिल कैरेक्टर नहीं है, हमारे पास दो मिडिल कैरेक्टर आ रहा है। अगर हमारे पास एक कैरेक्टर रहता तो हम भी इजीली हम उसका लेफ्ट और राइट चेक कर सकते थे, मगर हमारे पास अभी तो ये दो मिडिल कैरेक्टर है, तो हम इसका राइट चेक करेंगे अगर बी का तो वापस से ये बी आएगा और लेफ्ट चेक करेंगे तो ए आएगा, जो कि इक्वल नहीं होगा, तो इसका लेंथ तो नॉर्मली बी का वन आ जाएगा। वैसे ही अगर हम दूसरे बी का चेक करेंगे तो इसका भी लेफ्ट बी आएगा, राइट ए आएगा, तो इसका भी लेंथ इजीली वन मिल जाएगा हमें। मगर हमारा तो सही से अगर देखा जाए तो यहाँ पर फोर, फोर कैरेक्टर्स है और फोर लेंथ आना चाहिए, तो ये पूरा ही स्ट्रिंग एक पैलिंड्रोम है। तो इसमें इसलिए हम यहाँ पर लेफ्ट में आई कर रहे हैं और राइट में आई प्लस वन कर रहे हैं, ताकि हम जब यहाँ पर चेक करें लेफ्ट और राइट तो हमारा आई और आई प्लस वन पहले चेक हो जाए, मीन्स बी और बी दोनों ही इंडेक्स वन का और इंडेक्स टू का दोनों भी पहले इक्वल चेक हो जाए, जो कि चेक हो जाएगा। फिर इसके अंदर left minus minus right mine, plus plus के कारण ए और ए पे चला जाएगा, जो कि ये भी इक्वल आएगा। फिर हमारा, अ, ये लूप आगे, अ, कंटिन्यू नहीं होगा, जिसके कारण हमें लेंथ फोर मिल जाएगा इजीली। तो किसी ना किसी का कम होगा लेंथ और किसी ना किसी एक का जो ज-, अ, सही में पैलिंड्रोम है उसका ज़्यादा होगा। तो इसीलिए हम हमेशा मैक्स करेंगे। तो एक इंट लेन लेंगे जिसमें मैथ डॉट मैक्स करेंगे, जिसमें लेंथ वन और लेंथ टू देखेंगे। और अब हम चेक करेंगे जो हमारा लेंथ है वो अगर बड़ा हो गया प्रीवियस राइट जो हमारा होगा और लेफ्ट जो यहाँ पर हमने, अ, असाइन किया है, यहाँ का राइट और लेफ्ट जीरो जीरो है फिलहाल फर्स्ट इटरेशन में। इस राइट लेफ्ट से इस राइट लेफ्ट का कोई लेना देना नहीं है। तो यहाँ पर राइट माइनस लेफ्ट अगर किया जाए, अगर हमारा जो लेंथ है वो अगर बड़ा होता है राइट माइनस लेफ्ट से, तो हम क्या करेंगे, हम अपने राइट को आई लेंथ बाई टू कर देंगे और हमारे लेफ्ट को len minus one by two कर देंगे। यहाँ पर जब हम रिटर्न कुछ करने वाले होंगे फॉर लूप के बाहर, मीन्स रिटर्न करेंगे, तो हम कोई सबस्ट्रिंग करने वाले हैं रिटर्न, जैसे एस डॉट सबस्ट्रिंग, जिसमें हम यहाँ पर कुछ राइट देंगे कुछ लेफ्ट देंगे ऑफ कोर्स। तो जिसके कारण हमारा सबस्ट्रिंग शो करेगा। तो यहाँ पर हम देने वाले हैं left comma right plus one हम इसलिए कर रहे हैं यहाँ पर ताकि एक्सट्रीम एज होगा, वो हमेशा कंटेन नहीं करता है ना सबस्ट्रिंग में लास्ट वाला इंडेक्स, इसलिए मैंने इसको प्लस वन कर दिया है आगे। तो ये हमारा कोड रहा पूरा, बस यही। अब रन करके देखते हैं इसको। तो यहाँ पर इंटीजर की ज़रूरत है, कोई टाइप तो देंगे ना क्योंकि हम इंटीजर में रिटर्न कर रहे हैं। S dot length line number four, यहाँ पर ब्रैकेट्स। तो यहाँ पर हमारा रन हो गया है सही से। अब सबमिट करते हैं। तो ये हमारा टेस्ट केस सारे पास हो चुके हैं और सबमिट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा कोड है फाइनल। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.